Good morning children, how are you? I hope all of you are fine. चलो बच्चों, आज हम लोग क्या लिखना सीखेंगे? Y के बाद आता है क्या? मैंने आपको Y तक लिखना सिखाया है प्रीवियस वीडियो में। आज हम लोग Y के बाद क्या आता है? Z, जिसे Z भी कहते हैं, है ना? तो आज हम लोग Z लिखेंगे, बट उससे पहले हमें इस फिलअप को कंप्लीट करना है, है ना? तो चलो पहले हम लोग इसे कंप्लीट करते हैं, देन उसके बाद हम लोग Z लिखना यानी Z लिखना सीखेंगे। तो चलो आप भी अपनी इंग्लिश की कॉपी निकालो। ए के बाद हमें यहाँ क्या फिल करना है? बी। सी के बाद हमें क्या लिखना है बेटा? डी। ई के बाद हमें क्या लिखना है? एफ। जी के बाद हमें क्या लिखना है? एच। आई के बाद हमें क्या लिखना है बेटा? जे। के के बाद हमें क्या लिखना है? एल। एम के बाद क्या होगा? एन होगा, है ना? अब एन के बाद ओ तो लिखा ही हुआ है, ओ के बाद क्या होगा? पी। पी के बाद क्यू लिखा हुआ है, क्यू के बाद हमें क्या लिखना है? आर। एस लिखा हुआ है, एस के बाद क्या होगा? टी। यू के बाद क्या होगा? वी। डब्ल्यू के बाद क्या होगा? एक्स। और वाई के बाद क्या होगा? जेड, जो कि अभी हम लोग लिखना सीखेंगे। तो चलिए हम लोग जेड लिखते हैं और उसे जेड को Z भी कहते हैं, है ना? जेड कैसे लिखोगे पहले बेटा? आपको एक रेड लाइन में स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है? फिर आपको एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है नीचे वाले लाइन तक, यानी बॉटम लाइन तक लाना है। और फिर आपको उसी लाइन से एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है। तो आपको दो स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है और एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है। तो इस तरीके से आपका Z यानी Z बन जाएगा। देखो फिर से मैं बताऊं, अगर इससे आपको परेशानी होगा सीधे लिखने में तो पहले आप दो डॉट दे लेना, फिर हमें इस लाइन को स्लीपिंग लाइन की तरह मिला लेना है। फिर हमें एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है, तो हमें यहाँ पे एक डॉट देकर स्लैंटिंग लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है। और फिर हमें एक और स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है, तो वहाँ पे एक पॉइंट देंगे और फिर हमें इस तरीके से स्लीपिंग लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये आपका Z बन जाएगा, है ना? तो बहुत ही आसान है। पहले हमें एक रेड लाइन से स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है और फिर जो बॉटम लाइन है वहाँ तक एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है और फिर हमें एक छोटा सा ही स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है। तो आपका ये Z बन जाएगा। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो टू जैसे लिखते हैं Z, बट इट्स रॉन्ग बेटा। एकदम सीधी लाइन में आपको स्लीपिंग लाइन, जिसको सीधी लाइन बोलते हैं, फिर हमें एक छोटा सा स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है, यानी जो मिडिल लाइन से, सॉरी रेड लाइन से बॉटम लाइन तक जाएगी, और फिर हमें एक छोटा सा और स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है, है ना? तो इस तरीके से आपको Z लिखना होगा। बाकी जो पेज है आपका होमवर्क है। और Z से क्या होता है? Z से होता है जिब्रा, है जो घोड़े जैसा दिखने में होता है ना, बट उसके बॉडी में ब्लैक एंड वाइट का स्ट्राइप होता है, इसीलिए वो थोड़ा अलग हटकर लगता है। तो आप सब कभी अगर जू जाओगे तो जिब्रा को देख पाओगे। तो जेड तक कंप्लीट हो चुका है, यानी हम लोग आज अल्फ़ाबेट कंप्लीट कर चुके हैं। आप भी इसे अपनी कॉपी में कंप्लीट करोगे, पहले फिलअप और उसके बाद जेड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। मैथ्स में, मैथ्स में हम लोग क्या लिखेंगे बेटा? मैथ्स में हम लोग तो काउंटिंग लिखेंगे ही, बट कौन सा नंबर लिखेंगे? पहले हमें इसे, इस फिलअप को कंप्लीट करना है। तो टू वन ट्वेंटी वन के बाद हमें क्या लिखना है? टू टू ट्वेंटी टू, ठीक है। और टू थ्री के बाद हमें यहाँ क्या लिखना है? टू फोर ट्वेंटी फोर। और टू फाइव के बाद हमें क्या लिखना है? टू सिक्स ट्वेंटी सिक्स। अब हमें टू सिक्स ट्वेंटी सिक्स के बाद वाला नंबर लिखना है, ठीक है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में 26 तक लिखना सिखाया था, इसीलिए फिलअप में भी मैंने आपको 26 तक ही दिया है। अब हमें 26 के बाद क्या लिखना है? 27। तो 27 हम लोग कैसे लिखेंगे बेटा? पहले 2 लिखेंगे और उसके बाद 7 लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे? पहले हमें 2 लिखना है और उसके बाद 7 लिखना है। 2 7 27। क्या लिखोगे? पहले 2 और उसके बाद 7, 2 7 27। इस तरीके से आप लिखते वक्त अगर बोलते रहोगे तो आपका जो है बेटा कभी भी काउंटिंग में गड़बड़ यानी मिस्टेक नहीं होंगे। बहुत सारे बच्चों को मैं जब वन ऑनलाइन क्लास में पूछती हूँ कि 27 कैसे होगा, तो वो बच्चे 2 7 27 नहीं बोलकर डायरेक्ट बोलते हैं 27। अब 27 कैसे लिखेंगे ये तो मालूम होना चाहिए ना कि पहले 2 6 होगा कि 2 7 होगा। तो ये आपको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए लिखते वक्त आप हमेशा हमेशा ध्यान रखो कि पहले हमने 2 लिखा फिर 7 लिखा, तब जाकर ये 2 7 27 कहलाया। तो इस तरीके अगर, इस तरीके से अगर आप बोल बोल कर लिखोगे तो I think आपको काउंटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए बाकी जो पेज है आपका होमवर्क है। नेक्स्ट हिंदी में देखते हैं बेटा क्या है। हिंदी में हम लोग पहले से कंप्लीट करेंगे, फिर र के बाद क्या आता है उसे हम लोग को लिखना है। तो प के बाद हम लोग को क्या लिखना है? फ। मैं डेली आपको इस तरीके से फिलअप इसलिए देती हूँ ताकि आपका साथ साथ में रिवाइज होता जाए और आप ना भूलें। ब के बाद क्या होगा? भ। तो हमने भ लिख दिया। म लिखा हुआ है, म के बाद क्या होता है बेटा? य। तो हमने य लिख दिया। र तो लिखा हुआ है। अब हमें र के बाद क्या लिखना है? बोलिए, र के बाद क्या आता है? यस, ल आता है। तो ल कैसे लिखेंगे? पहले हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है और फिर हमें ऐसे त बनाना है और फिर जहां से आप ये लाइन को फिनिश किए वहां से एक और आपको बनाना है त जैसा तो ये जाकर ल बन जाएगा। देखो फिर से पहले हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है और जैसे आप तथा तथा लिखते हो वैसे लिखोगे और जहाँ से ये पॉइंट लास्ट हुआ यानी लाइन खत्म हुई, वहाँ से फिर ऊपर की ओर ले जाके एक और आपको इस तरीके से बनाना है। तो ये आपका ल बन जाएगा। ल से क्या होता है बेटा? ल से होता है लड़का भी और ल से होता है लट्टू, जिसे आप सब खेलते हो ना, टॉप को ही बोलते हैं हिंदी में लट्टू। और बहुत सारे बच्चे लड्डू खाना भी पसंद करते हैं, है ना? तो ल से लड्डू भी होगा। किसी को मोतीचूर की लड्डू पसंद है तो किसी को किसी को मिहिदाना का लड्डू पसंद है है ना? आप सब लड्डू खाते हो ना, किसी को बेसन की लड्डू पसंद है तो ल से आप लड़का भी बोल सकते हो, ल से लट्टू भी बोल सकते हो या ल से आप लड्डू भी बोल सकते हो। बाकी जो पेज है आपका होमवर्क है। That's all for today बेटा, बाय बाय।